डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA six semester के हिंदी के फर्स्ट पेपर के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं BA six semester की लगी हैं और उनका सब्जेक्ट हिंदी है और फर्स्ट पेपर की परीक्षा होने वाली है, तो उनको वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि उनको काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। जितने भी क्वेश्चन होंगे सब बहुविकल्पीय यानी कि ऑब्जेक्टिव होंगे, क्योंकि ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में इस बार परीक्षाएँ बहुविकल्पीय यानी कि एमसीक्यू बेस पे ही हो रही हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते क्वेश्चन की ओर। इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो एक कॉलेज था जिसका नाम था फोर्ट विलियम। ये आपके सिलेबस में BA फर्स्ट सेमेस्टर मतलब कि BA six semester के हिंदी के फर्स्ट पेपर में, तो ध्यान रखेंगे इसका जो स्थापना है वो अट्ठारह सौ ईस्वी में हुई थी। सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ पर हुई थी? भाई सन तो आपने जान लिया कि अट्ठारह सौ ईस्वी में हुई थी, लेकिन कहाँ पर हुई थी? तो कोलकाता में हुई थी, कलकत्ता में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी, जो कि आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं छठवें सातवें क्लास से, कि महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस वर्ष सरस्वती पत्रिका के संपादक रूप में नियुक्त किया गया था? तो इनको नियुक्त किया गया था वर्ष 1903 में। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव किसने रखा? प्रमुख विद्वान का नाम है गोपाल स्वामी अयंगर को रखा। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला है कि भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता कब मिली? तो भारतीय संविधान में हिंदी जो आप लोग आज पढ़ रहे हैं इसको मान्यता है वो मिली थी चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। सही जवाब बा होगा। बहुत ही प्रमुख, बहुत ही कॉमन, बहुत ही जनरली प्रश्न आपको जानना भी चाहिए, तो बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और जो भी स्टूडेंट वीडियो को अभी देख रहे हैं और उनसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा देखेंगे, क्योंकि इस पर बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न इंक्लूडेड हैं जो आपकी परीक्षा में आएंगे, पूरी उम्मीद है। और हाँ, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, एक मतलब कि दस बीस क्वेश्चन नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन, करीब करीब पचास से भी ज़्यादा क्वेश्चन हैं इस वीडियो में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? ठीक है, तो उस प्रमुख विद्वान का नाम बताना है, तो उनका नाम है, या फिर कवि का नाम बताना है, मदन मोहन मालवीय। ठीक है, तो भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले जिसने सुझाया था उनका नाम है मदन मोहन मालवीय। द नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि भारतीय भाषाओं को अतिरिक्त संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान की जिस अनुसूचित में शामिल किया गया है उस अनुसूचित का नाम बताना है, कौन से अनुसूचित है। ठीक है, मतलब कि कौन सी सूची है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा बा नंबर अष्टम, यानी कि आठवीं सूची में इसके बारे में उल्लेख किया गया है। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि जो देवनागरी होगी? तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, सही जवाब हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस। ठीक है, तीन सौ तैंतालीस अनुच्छेद जो है संविधान का, उसमें इस बात के बारे में उल्लेख किया गया है कि राजभाषा हिंदी और जो लिपि हो देवनागरी होगी। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि इनमें से किसको संविधान की अष्टम अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है? तो इनमें से जो संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें शामिल नहीं किया गया है वो है ब्रज। ठीक है, ब्रज भाषा को नहीं शामिल किया गया है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब आ, सा होगा। ठीक है, अगला वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की जो स्थापना है, ठीक है, ये हुई थी सन उन्नीस सौ इकसठ में। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। ओके, अगला प्रश्न है कि हिंदी की उपभाषाएं कितनी हैं? तो हिंदी की जो उपभाषाओं की बात करें तो चार हैं, सही जवाब बा होगा, प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि इनमें कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? तो जो पूर्वी हिंदी की बोली नहीं वो अवधी है, सॉरी पूर्वी बोली के बारे में बिहारी, ठीक है, बिहारी जो है पूर्वी हिंदी की नहीं है, मतलब कि हिंदी बोली नहीं, बाकी सभी हैं। अगला है पश्चिमी हिंदी बोली कौन सी है? तो पश्चिमी हिंदी बोली है अवधी। अगला प्रश्न है कि पश्चिमी हिंदी की बोलियों की संख्या कितनी है? तो पश्चिम में बोली जाने वाली हिंदी हिंदी बोलियों की जो संख्या है वो है पाँच, द नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि पूर्वी हिंदी की बोलियाँ कौन सी हैं इन ऑप्शनों में से? तो पूर्वी हिंद बोली जो बोली जाती है हिंदी में वो कौन कौन से क्षेत्र में बोली जाती है, या फिर कहाँ पूर्वी हिंदी की बोलियाँ कौन कौन सी है, सॉरी पूर्वी हिंद पूर्वी एरिया में जो हिंदी की जो बोलियाँ हैं वो किस प्रकार लोग बोलते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, अवधी, बघेली एवं छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की ये बोलियाँ हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भोजपुरी, मगही और मैथिली बोलियाँ किससे संबंधित हैं? तो भोजपुरी, मगही, मैथिली जो सब बोलियाँ हैं ना, ये संबंधित है हिंदी बिहारी से, सही जवाब सा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि गुड़गांव, दिल्ली तथा करनाल की पश्चिमी क्षेत्रों में बोली जाने वाली अहिरवाटी का संबंध किससे है? ठीक है, तो ये जो बोली वहाँ पर बोली जाती है गुड़गांव, दिल्ली, करनाल में, पश्चिम क्षेत्रों में, ठीक है, वो अहिरवाटी बोली है और इसका जो संबंध है वो है उत्तरी राजा राजस्थानी से, सही जवाब सा होगा। अगला है कि मैथिली में मैथिली में साहित्य सृजन करने वाला रचनाकार कौन है? तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, उनका नाम है विद्यापति। अगला प्रश्न है कि पूर्वी राजस्थानी का एक अन्य नाम कौन सा है? तो पूर्वी राजस्थानी का एक और नाम है जिसका नाम है मेवाती, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि खड़ी बोली कहाँ बोली जाती है इन ऑप्शनों में से? तो खड़ी बोली जो मेरठ में बोली जाती है इन ऑप्शनों में से, हालांकि और भी जगह बोली जाती है लेकिन इन ऑप्शनों की बात करें तो मेरठ ही होगा। ठीक है, अगला है कि खड़ी बोली के लिए सुनीति कुमार चटर्जी ने किस शब्द का प्रयोग किया? तो खड़ी बोली के लिए सुनीति कुमार चटर्जी ने जिस शब्द का प्रयोग किया है, ठीक है, वो आ, बोली है जनपदीय हिंदुस्तानी, सही जवाब आ होगा। अगला कि पश्चिमी हिंदी किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो पश्चिमी हिंदी जो है वो सौर सैनी अपभ्रंश से विकसित हुई है, सा नंबर सही इसका उत्तर होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी द्रविड़ परिवार की भाषा इनमें से है? तो द्रविड़ परिवार की जो भाषा है वो है, ध्यान रखेंगे, कन्नड़ है, सही जवाब दा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त। अगला प्रश्न है कि पश्चिमी हिंदी के सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन सी है? तो पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख जो बोली है वो ब्रज भाषा है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि ब्रज भाषा किस अपभ्रंश से विकसित है? तो ब्रज भाषा जो है वो सौर सैनी से विकसित है, सही जवाब आ होगा। अगला है कि खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में हुआ था? तो खड़ी बोली का जो सबसे पहले प्रयोग है वो प्रेम सागर में हुआ था। बहुत ही प्रमुख ही पुस्तक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली कौन सी है इन ऑप्शनों में से? तो हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी जो बोली है उसका नाम है पूर्वी हिंदी, या नंबर सही जवाब। अगला कि देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई थी, कौन से लिपि से हुई थी? तो देवनागरी लिपि की जो उत्पत्ति है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, वो ब्राह्मी लिपि से हुई थी, सही जवाब इसका बा होगा। अगला प्रश्न है कि अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? तो अधिकतर जो भारतीय भाषाएं हैं उनका जो विकास है जिस लिपि से हुआ है उस लिपि का नाम है ब्राह्मी लिपि, सही जवाब इसका दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो जो हिंदी भाषा है वो जिस लिपि में लिखी जाती है उस लिपि का आप लोगों का नाम बताना है। चलिए काफ़ी सारे क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, इसका उत्तर आपको बताना है। देखते हैं कितने छात्रों को इसका उत्तर मालूम है या फिर नहीं मालूम है, तो कैसे रिसर्च करके पढ़ते हैं, ठीक बताइए। चलिए इसका उत्तर बताना आप सभी को। अगला है कि दोहा दो, ठीक है, दोहा मूलतः किस भाषा का छंद है? तो दो, दो दोहा होता है ये मूलतः अपभ्रंश भाषा का छंद है, सही जवाब इसका बा होगा। अगला कि विदेशी भाषा में आए शब्दों को क्या कहते हैं? तो विदेशी भाषा में आए शब्दों को कहा जाता है आगत, सा नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है कि देश में जन्मा शब्द क्या कहलाता है? तो देश में जन्मा शब्द जो कहलाता है वो विदेशी, सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर। अगला है कि निम्न में से मुस्लिम शासन के प्रभाव से आया शब्द कौन सा है? तो ये आया है हवालात, जिसको आप लोग बोलते हैं जेल, ठीक है। अगला कि फ्रेंच भाषा का शब्द कौन सा है इन ऑप्शनों में से? जो फ्रेंच भाषा का शब्द जो है वो है अंग्रेज, सही जवाब आ, आ नंबर होगा। अगला कि उर्दू कलगी ताश किस भाषा के शब्द हैं? तो उर्दू कलगी ताफ़ा जो जिस भाषा के शब्द हैं उस भाषा का नाम है तुर्की भाषा, ठीक है, ऐसा नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अभी तक आप जानते नहीं रहे लेकिन आज जान लीजिए, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से शब्द समूहों में से देशज शब्द का उदाहरण है। निम्नलिखित शब्दों में से किसमें देशज शब्द का उदाहरण है वही आपको बताना है, ठीक है।
तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, डोंगी चेला में इस चीज़ का उदाहरण है। अगला है कि निम्नलिखित शब्द समूहों में से विदेशज शब्द का उदाहरण कौन सा है? ठीक है, तो विदेशज शब्द का जो उदाहरण वो है एहसान कमाल। सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि गाड़ी शब्द है, तो गाड़ी जो शब्द है कहाँ का है? तो गाड़ी शब्द देसी ही है। सही जवाब इसका हो जाएगा बा नंबर। अगला निम्नलिखित में से निम्नलिखित शब्दों में से फारसी शब्द का उदाहरण कौन सा है? तो निम्न में से जो फारसी शब्द का जो उदाहरण है इन ऑप्शनों में से वो है एहसान कमाल, सॉरी फारसी शब्द का उदाहरण की बात हो रही है। ठीक है, निम्नलिखित में से फारसी शब्द का उदाहरण कौन सा है? तो फारसी शब्द का जो उदाहरण है वो आपको बताना है। चलिए जिन छात्रों को मालूम है बेशक कमेंट सेक्शन में बताएं आप सभी को। जवाब हो जाएगा द नंबर आवाज़। ठीक है, सही जवाब द नंबर आवाज़। अलमारी शब्द है किससे संबंधित? तो अलमारी जो शब्द है वो पुर्तगाली शब्द है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। ठीक है, चलिए प्रश्न है कि मध्यकालीन अरबी तथा फारसी साहित्य में भारत की भाषाओं के लिए किस शब्द का प्रयोग मिलता है? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, जबान शब्द का उल्लेख मिलता है। अगला है कि खालिक बारी किसकी रचना है? तो खालिक बारी जो है ये अमीर खुसरो की रचना है। सा नंबर सही जवाब होगा, जो कि प्रमुख कवि हैं, लेखक हैं। अगला कि खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाला कवि कौन है? तो खड़ी बोली हिंदी में सबसे पहले जो रचना करने वाले कवि हैं उनका नाम है खुसरो। सही जवाब हो जाएगा इसका बा नंबर। अगला कि हिंदी के उद्भव का सही क्रम कौन सा है? तो हिंदी की जो शुरुआत हुई स्टेप बाय स्टेप कैसे हुई है, तो हिंदी के उद्भव का जो सही क्रम है वो है पालि, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट। सही जवाब आ होगा। अगला है कि अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? तो अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा है चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? एक मिनट, हाँ, साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है ये आपको बताना है। ठीक है, तो काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, इसका सही जवाब हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने यह बात कही है। ठीक है, अगला है कि अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम बताइए। तो अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम ठीक है बताना है, वो है अवहट्ट। जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला कि शौरसेनी अपभ्रंश में किस भा किस उपभाषा का विकास हुआ है? तो ठीक है, शौरसेनी अपभ्रंश में जिस भाषा का जिस उपभाषा का विकास हुआ है वो है राजस्थानी। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। ठीक है, प्रश्न है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है इन ऑप्शनों में से? ठीक है, तो इसका सही जवाब आपको बताना मालूम तो ज़रूर बताइएगा। ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, राजा मुंज ने। अगला कि अपभ्रंश को प्राकृत, ठीक है, प्राकृताभास हिंदी किसने कहा है? तो ध्यान रखेंगे, ये जो बात कही है उनका नाम है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि पंजाबी का विकास अपभ्रंश के किस रूप से हुआ है? तो पंजाबी का विकास अपभ्रंश, अपभ्रंश के जिस रूप से हुआ है उस रूप का नाम बताना है, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल और महत्वपूर्ण प्रश्न भी है। चलिए सही उत्तर इसका जान लीजिए। क्वेश्चन में सही जवाब हो जाएगा राजा मुंजी इस वाले में होगा, ठीक है। और दूसरे में अपभ्रंश को प्रकृताभास हिंदी किसने कहा है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम आपको बताना है, ठीक है। तो प्रकारता, ठीक है, प्र-, प्राकृताभास हिंदी जो कहा है उनका नाम है, ध्यान रखेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। मैंने आपको बता ही रखा है कि पंजाबी का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है, तो पंजाबी का जो विकास है अपभ्रंश के जिस रूप में हुआ है, ठीक है, ए, उसका नाम है, ए, पैसाची, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि बिहारी, बंगला, उड़िया और आसमिया भाषाओं का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है, ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मगधी से, ठीक है। अगला कि अर्ध, आ, ठीक है, अर्ध मगधी अपभ्रंश से किसका विकास हुआ है, किस क्षेत्र के, किस क्षेत्र का, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब हो जाएगा आ, अर्ध मगधी अपभ्रंश में किसका विकास हुआ है, तो इसको मैंने आपको बताया, नहीं बताया तो सुन लीजिए, ठीक है। जिस चीज़ का विकास हुआ है, ठीक है, वो है पूर्वी हिंदी, सही जवाब बा हो जाएगा। अगला है कि शौरसैनी अपभ्रंश से उत्पन्न भाषाएं, तो पश्चिमी राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती, सही जवाब बा होगा। अगला है कि सिंधी भाषा का उद्भव हुआ, तो सिंधी भाषा का जो उद्भव है वो प्रचांड अपभ्रंश से हुआ है, सही जवाब इसका आ होगा। अगला है कि अवधी का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है, तो अवधी का जो अपभ्रंश है, जिस, ठीक है, मतलब कि अवधी का उद्भव है जिस अपभ्रंश से हुआ है उसका नाम बताना है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, अर्धमगधी, ठीक है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि हिंदी की उपभाषाएं कितनी हैं, तो हिंदी की जो उपभाषाएं बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ठीक है, हिंदी की उपभाषाएं, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर। पाँच है, ठीक है, सही नंबर सही जवाब होगा। अगला कि इनमें से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है, ठीक है, तो पूर्वी हिंदी की बोली जो नहीं वो बिहारी है, इस नंबर सही जवाब होगा। अगला कि पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, तो पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है ये आपको बताना है, ठीक है, वो है अवधी की। अगला कि पश्चिमी, सॉरी अवधी की है, पश्चिमी हिंदी की बोलियों की संख्या कितनी है, तो पश्चिम हिंदी की बोलियों की जो संख्या है ये आपको बताना है, ठीक है, तो ये है अवधी, बघेली एवं छत्तीसगढ़, ठीक है, सही जवाब एक मिनट, इस यही जगहों पर है, तो पश्चिम हिंदी की जो बोलियां हैं इनकी जो संख्या है ये आपको बताना है, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, इसकी संख्या पाँच है, ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा द नंबर।
तो इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो पूरी पूरी पीडीएफ क्वेश्चन आंसर सहित जो सॉल्व मॉडल पेपर है, क्वेश्चन पेपर है, उस आंसर सहित पीडीएफ बना के आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे। और Telegram और व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो छात्र में मैसेज करेंगे उनको हम पूरी पूरी पीडीएफ सेंड कर देंगे, तो तैयारी कर लीजिएगा आप अपनी एग्जाम की, ठीक है। और बाकी आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। कोई त्रुटि हुई तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। जय हिंद।